नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग और रिव्यू करने जा रहे हैं zebronics की तरफ से आया हुआ एकदम ही लेटेस्ट दो हज़ार तेईस का new model G forty one D D R three support motherboard के बारे में। और इसका जो सॉकेट नंबर है वो है L G A double seven five और इसका हम आज अनबॉक्सिंग करेंगे और दोस्तों बात करेंगे इसका मेरे को कितना प्राइस पड़ा है परचेस करने के टाइम और क्यों मैंने इसको परचेस किया है वो भी मैं आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी को मालूम है, कुछ दिन पहले मैंने एक और वीडियो डाला था, आ, ऐसा ही कुछ zebronics के motherboard का वीडियो था वो, और उसमें मैंने सेम motherboard लेकिन वो ओल्ड जनरेशन का था, मतलब पुराना मॉडल था, ये एकदम लेटेस्ट मॉडल है। और उस वीडियो में मैंने बताया था कि वो जो motherboard था उसके अंदर हम प्रोसेसर रैम लगा के फुल टेस्टिंग वीडियो हम उसके ऊपर बनाएंगे। वैसा ही दोस्तों इसके ऊपर भी है। इसको मैंने इसीलिए परचेस किया है कि आपको दोनों का वीडियो एट ए टाइम में दिखा पाऊँ कि, कि डी डी आर टू और डी डी आर थ्री में क्या डिफरेंस है। उसको चेक करने के लिए एक ही रास्ता था कि ये जो L G S seven seven five G forty one का motherboard लिया जाए। तो यही है दोस्तों जी फोर्टी वन motherboard. और दोस्तों इसके अंदर कौन से कौन से प्रोसेसर डाला जा सकता है वो मैं आगे बताऊंगा। तो बात करते हैं इसको परचेस करने के टाइम मेरे को कितना कॉस्टिंग आया। तो दोस्तों ये जो motherboard है ये मेरे को कॉस्टिंग टोटल आया दो हज़ार पाँच सौ रुपये। और इसके अंदर हमें क्या क्या स्पेसिफिकेशन देखने को मिलते हैं, कौन से कौन से पोर्ट इसके अंदर अवेलेबल है, उसी के हम आज बात करेंगे। तो दोस्तों बिना टाइम को वेस्ट करते हुए चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं अनबॉक्स की तरफ। तो दोस्तों ये रहा हमारे सामने zebronics का Zeb G forty one D three S motherboard. और दोस्तों एकदम ही लेटेस्ट न्यू motherboard है। और इसका अगर मैं साइज की बात करूं तो दोस्तों पहले वाले motherboard से पैकेट तो दोस्तों बहुत ही छोटा हो चुका है, शायद motherboard का साइज भी छोटा जरूर होगा। मैं आपको पुराना वाला जो पैकेट है वो भी दिखा देता हूँ। तो दोस्तों ये है पुराना वाला पैकेट और ये है न्यू वाला पैकेट। तो आप देख सकते हैं कि कितना ज्यादा डिफरेंस इन दोनों के अंदर है। तो दोस्तों ये तो पुराना वाला बहुत बड़ा था, ये छोटा बहुत छोटा हो चुका है न्यू मॉडल। तो मैं इसलिए इसको परचेस करके देखने का मेरे दिल में ख्वाब जगा कि क्या है इसके अंदर एकदम न्यू, उसके बारे में ही आज हम बात करेंगे। एक और बात दोस्तों, मेरे पास इसका जो पुराना वाला जो motherboard है वो भी अवेलेबल है, वो भी मैं साइज कंपैरिजन करके आपको दिखाऊंगा। लेकिन दोस्तों उससे पहले मैं आपको इसके जो फीचर्स है, कौन से कौन से जो प्रोसेसर से सपोर्ट करते हैं वो उसकी बात मैं कर लेता हूँ। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, सपोर्टेड जो सी पी यू है ये वहां पे आपको मिल जाता है socket seven seven five, Intel core two quad का सपोर्ट मिलता है। मतलब कि दोस्तों आप इसके अंदर क्वाड कोर का प्रोसेसर इंस्टॉल कर सकते हैं। उसी के साथ हमें कोर टू डुओ का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। पेंटियम सीरीज का और सेलेरॉन सीरीज के जो प्रोसेसर है वो लग सकता है इसके अंदर। I three I five का जनरेशन कोई भी ये सपोर्ट नहीं करता है। ओनली दोस्तों ये core two duo, core two quad और पेंटियम सेलेरॉन प्रोसेसर ही सपोर्ट करता है। यहाँ पे आप जैसे कि देख सकते हो जी फोर्टी वन आपको यहाँ पे इंटेल का चिपसेट मिलता है। उसी के साथ आप यहाँ पे up to eight G B eight G B तक आप यहाँ पे रैम लगा सकते हो। यहाँ पे दोस्तों डी डी आर थ्री का रैम सपोर्ट करता है। और दोस्तों वी जी ए पोर्ट और U S B port, LAN port, audio port क्या क्या है वो मैं आपको इसको ओपन करके ही दिखा देता हूँ। यहाँ पे बात करना बेकार हो जाएगा। और मैं अगर इसका एम आर पी की बात करूँ तो दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो चार हजार दो सौ रुपए का एम आर पी है और मैंने इसको परचेस किया है दो हजार पांच सौ रुपए में। तो दोस्तों भारी अमाउंट में मेरे को डिस्काउंट मिला है इस motherboard के ऊपर। और जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ से इसको ओपन किया जाता है और कोई भी सील लगा हुआ हमें नहीं मिलता है, लेकिन उसमें कोई दिक्कत नहीं, हमें प्रोडक्ट एकदम फर्स्ट हैंड मिला है, वो देख के ही हमें समझ आ रहा है। तो चलिए दोस्तों जल्द से जल्द इसका जो लीड है ओपन करते हैं और देखते हैं हमारे बॉक्स कंटेंट क्या क्या मिलता है। तो जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हो सबसे पहले हमें मिलता है यहाँ पे आई ओ शील्ड। और दोस्तों ये जो आई ओ शील्ड है इसके अंदर जितने भी छेद है वो सभी काम में आ जाएगा। और चलो इसको रखते हैं साइड में पहले तो। उसके के बाद हमें देखने को मिलता है एक साटा केबल, वो भी दोस्तों ब्लैक कलर का साटा केबल है ये। पहले रेड आता था, अभी ब्लैक कर दिया गया है, तो ये भी एक अपडेट है। तो चलो इसको भी रखते हैं साइड में। और उसके साथ zebronics के बारे में कुछ मीठी मीठी बातें, तो इसको भी रखते हैं साइड में। और इसके साथ न्यू लुक वाला ड्राइवर डिस्क। दोस्तों पहले जो ड्राइवर डिस्क आते थे उनका लुक कुछ अलग सा था, अभी इसका जो कैसेट है, डिस्क है, डिस्क का भी लुक अभी इन्होंने अलग कर दिया है। तो तो ये भी दोस्तों बहुत बढ़िया बात हो जाता है। चलो इसको भी हम पैकेट के अंदर इसको रख देते हैं। और इसके साथ दोस्तों यूजर मैनुअल गाइड। दोस्तों zebronics के motherboard के साथ मुझे इतना बढ़िया सा यूजर मैनुअल गाइड पहले कभी नहीं मिला। अभी ये शायद पहली बार है कि zebronics इस तरह का जो यूजर मैनुअल गाइड है वो प्रोवाइड कर रहा है। और ये क्या निकला दोस्तों यूजर मैनुअल गाइड के अंदर से, ओह ये भी यूजर मैनुअल गाइड है दोस्तों।
यहाँ पे वही बात है जो पैकेट के पीछे लिखा लिखा हुआ था, वही सेम बात है यहाँ पे भी मेंशन है। यहाँ पे आपको तस्वीर मिल जाता है और यहाँ पे जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो फ्रंट पैनल का कनेक्शन कहाँ पे कहाँ पे होता है उसका भी प्रॉपर डिटेल्स यहाँ पे दिया गया है। लेकिन दोस्तों अगर आपको मालूम नहीं फ्रंट पैनल कहाँ पे कहाँ पे लगता है तो मैंने इसके ऊपर डिटेल वीडियो बनाया है, आप वो वीडियो जाके देख सकते हो, मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा। तो चलिए इसको भी रखते हैं साइड में और देखते हैं हमारे मदरबोर्ड की तरफ। तो दोस्तों इंतजार का अभी टाइम खत्म हुआ। ये रहा दोस्तों मदरबोर्ड। हाँ तो दोस्तों मदरबोर्ड जैसा मैं सोच रहा था पहले वाले से दोस्तों ये बहुत ही छोटा मेरे को लग रहा है, लेकिन छोटा होने के बावजूद दोस्तों इसके अंदर मेरे ख्याल से ढेर सारे एनर्जी, ढेर सारा पावर इसके अंदर होगा। तो चलो अभी सारे चीजों को साइड करते हैं। तो ये रहा दोस्तों हमारा मेन कंपोनेंट मदरबोर्ड को अभी हम करेंगे यहाँ से सील ब्रेक और इसको ओपन करेंगे। ये लीजिए दोस्तों सील को कर दिया है हमने कट और अभी मदरबोर्ड को हम निकालेंगे बाहर। ओ my God, दूसरे तरफ सेकंड सील लगा हुआ है, इनविजिबल सील है, इसको मैंने नोट नहीं किया था। चलो इसको भी निकाल लेते हैं। चलो ये भी निकल गया दोस्तों। बहुत ही अमेजिंग बात, अभी zebronics दो दो सील यूज कर रहा है, पहले तो एक ही था। चलो इसको भी रखते हैं साइड में। और दोस्तों जैसे कि देख सकते हैं दोस्तों मदरबोर्ड का जो पहले लुक है, जो क्वालिटी है, सब कुछ यहाँ पे दोस्तों चेंज हो चुका है। नॉर्मल मदरबोर्ड देखने से लग नहीं रहा है, देखने से ऐसा लग रहा है कि ये सिक्सटी वन का मदरबोर्ड है। और जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो ये एक नया अपडेट है कि यहाँ पे ये जो हीट सिंक है इसके ऊपर ही जो zebronics का मॉडल नंबर है वो मेंशन किया गया है। ये जो मॉडल है दोस्तों इसके साथ एक खास बात ये है कि आपको यहाँ पे छह यू एस बी पोर्ट मिलते हैं, वो भी दोस्तों टू पॉइंट जीरो पोर्ट है। इसके साथ आपको एक वी जी ए पोर्ट मिल जाता है, एक आपको लैन पोर्ट और उसके साथ five point one support, home theatre का भी आपको यहाँ पर सपोर्ट देखने को मिल जाता है। और इधर पे दोस्तों मैं अगर जूम करके आपको दिखाऊं तो देख सकते हैं कि रियल टेक का आपको यहाँ पे ड्राइवर देखने को मिलता है। उसके साथ इसके अंदर इस तरह दो आपको जो रैम है, रैम का स्लॉट मिलता है। यहाँ पे आप दोस्तों चार जी बी चार जी बी करके रैम लगा सकते हो, या फिर आप सिंगल एट जी बी का भी स्टिक यहाँ पे लगा सकते हो। तो पोर्ट की बात करें तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो ये जो पोर्ट है यहाँ पे आपका प्रोसेसर जाएगा। ये सेवन सेवन फाइव का जो सॉकेट है वो सॉकेट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। और एक और बात दोस्तों जो इस मदरबोर्ड को एकदम सुपर खास बनाता है वो ये है कि जितने भी दोस्तों यहाँ पे कैपेसिटर्स आप देख रहे हो सारे कैपेसिटर्स यहाँ पे सॉलिड है। मैं आपको पुराना वाला मदरबोर्ड दिखाता हूँ। अगर दोस्तों आप ये पुराने वाले मदरबोर्ड पे देखोगे तो यहाँ पे देखो ये सारे जो जो घटिया क्वालिटी के जो कैपेसिटर्स है वो दिया गया है, इनकी वजह से मदरबोर्ड जल्द से जल्द नष्ट होता है। लेकिन दोस्तों इस मदरबोर्ड के अंदर ऐसा कुछ भी नहीं है, आपको यहाँ पे सारे जो कैपेसिटर्स है वो सॉलिड देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों मैं पहले ही बता देता हूँ ये जो मदरबोर्ड है बहुत ही ज्यादा ड्यूरेबल होने वाला है। और उसके साथ अगर इसके साइज की बात करें तो दोस्तों हाँ छोटा सा डिफरेंस मेरे को दिख रहा है, लेकिन उतना ज्यादा नहीं है, कुछ नैनो मिलीमीटर का ही इसका साइज डिफरेंस होगा। पैकेट को ही जस्ट छोटा किया गया है जैसा देख के मुझे अभी लग रहा है। और मैं अगर इसके ग्राफिक्स पोर्ट की बात करूं, यहाँ पे एक ही आपको पीसीआई स्लॉट देखने को मिलता है जिसके अंदर आप ग्राफिक्स कार्ड इंसर्ट कर सकते हैं। इधर आपको बायोस बैटरी मिल जाता है, यहाँ पे आपका चौबीस पिन एस एम पी एस का जो कनेक्टर है वो भी देखने को मिल जाता है। इधर आपको फोर पिन देखने को मिल जाता है ऊपर की तरफ, और इसी के साथ सी पी यू फैन इधर लगेगा। शायद यहाँ पे आपको जो सिस्टम फैन है, हाँ दोस्तों सिस्टम फैन का भी सपोर्ट यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हो वो भी यहाँ पे अवेलेबल है। और उसके बगल में छोटा सा यहाँ पे जो चार पिन आप देख रहे हो ये है स्पीकर का, मतलब जो सब बीप आता है ना वो बीप वाले जो स्पीकर है वो यहाँ पे लगता है। तो मदरबोर्ड दोस्तों बहुत ही अच्छा है, मुझे तो ये बहुत पसंद है। अगर दोस्तों मैं इसकी स्पेशल बात की बात करूं तो यहाँ पे आपको तीन साटा पोर्ट और इधर पे नीचे एक और साटा पोर्ट देखने को मिलता है। टोटल आपको यहाँ पे चार साटा पोर्ट मिलता है। आप यहाँ पे चार हार्ड डिस्क या फिर चार एस एम जो एस एस डी है वो भी लगा सकते हैं। और यहाँ पे आप कलरफुल देख सकते हो, ये जो पिन पोर्ट है ये फ्रंट पैनल का पोर्ट है जहाँ पे आपका power button, reset button connect होता है। और ये जो बड़ा वाला पोर्ट है दोस्तों ये पाटा कनेक्टर है। अगर आपके पास पुराना वाला हार्ड डिस्क है, बहुत पुराना हार्ड डिस्क पाटा पोर्ट के साथ, तो उसको भी आप इस मदरबोर्ड में इस्तेमाल कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे आपको फ्रंट पैनल का जो यू एस बी पोर्ट है वो भी देखने को मिल जाता है। और ऊपर की तरफ यहाँ पे जैसे कि आप ये जो ये जो पोर्ट देख देख सकते हो, ये इस पोर्ट को कहते हैं फ्रंट पैनल का ऑडियो पोर्ट। तो दोस्तों बहुत सारे पोर्ट्स इसके अंदर दिया गया है, बहुत ही ज्यादा भरपूर एनर्जी के साथ आपको ये जो मदरबोर्ड है ये देखने को मिलता है। अगर दोस्तों आप इस मदरबोर्ड को परचेस करना चाहते हो सेम मदरबोर्ड यही लेटेस्ट मॉडल वाला, तो मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप वहां पे जाइए, मदरबोर्ड आपका होगा और ओरिजिनल क्वालिटी ही मिलेगा।
तो दोस्तों आशा करता हूँ आज का ये वीडियो आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा। अगर आपको आज का ये वीडियो अच्छा लगता है तो जरूर से एक लाइक कर दीजिए, आज के इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। अगर आपका कोई दोस्त ऐसे ही zebronics का G forty one D D R three motherboard purchase करना चाहता है तो हेल्प कीजिए आपके दोस्त को इस वीडियो को शेयर करके, और नीचे कमेंट करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा, क्योंकि हम हर एक क्वेश्चन का आंसर आपको जरूर से प्रोवाइड करेंगे। और हमारा ये जो चैनल है AIOA Technology, इसको सब्सक्राइब करके जरूर से बेल आइकन दबा दीजिए ऐसे ही इंटरेस्टिंग और अमेजिंग वीडियो हर रोज देखने के लिए। तो दोस्तों मेरा नाम है सौरभ और अभी तक आप देख रहे थे AIOA Technology का वीडियो। ये वीडियो यहीं पे ही खत्म होता है, मैं आपसे मिलता हूँ अगले वीडियो में।